शिरुटी तुम्हारी ये दूर बहुत खुशिराथ है यह मैं यह एक दिन मरफ़स रख सकती हूँ फ्लीज जब हम दुसरे बार मिलेंगे तब यह वाफ़स कर दूँगी यह मैरे समसे फेवरित वे और समसे प्यारी अगर तुम वध़ करते हूँ के तुम इसका बरार से दूआ दूआ रखोगी तो मैं यह तुम्हार दूँगी फिकर मत करो, मैं वध़ खटी हूँ के मैं इसका दूआ रखोगी दिना, चलो खाना तय 125 हो गया है मैं अभी आई मॉमी आज मुझे शुरूती के दाव वापस कानी है चलो उसको मैं दूनती हूँ कहा रखी मैंने कहा रखी मैंने मुझे मिल क्यों नहीं रही मामी मैं शुरूती के दाल दून रही हो जो उसना मुझे खेलना के लिए दी थी मगर मुझे मिल नहीं रही है बेबी तुम्हें इसलिए नहीं मिल रही क्योंके तुम्हारा कामरा कितना अंटाइडी है कोई बात नहीं मैं तुम्हारे दूंदने में मदद कारती हूँ तुम्हें दूसरों की दी हुई चीज का हमेशा दियान रखना चाहिए आपी जाओ और शुरूती को सारी बोलो मैंने शुरूती के दाव खराब कार दी मगर कोई बात नहीं वो मज़े माफ कर दी सारी शुरूती नंहें तुम्हारे दाव खराब कार दी ययलो तुमना कहा था के तुम इसका धयान रखोगे मैं अब खबी तुम्हें अपने डास नहीं डूंगी माइट देना मैं तुम्हारे डास से भी आच्छी डार कर डूंगी शुरूती को बुरा लगा बगर कोई बात नहीं खाल स्कूर की पीखने कहे और मैं खूब मुजा करूंगी मुझे आप खुछ भी नाराज नहीं कर सकता मैं फिकनिक के लिए जल्दी से तैयार हो जाती हूँ मैं बग किदर है में क्यों नहीं रही मेरे जूठे और खुछ भी आपने जगा नहीं है मैं क्या करूं मैं बहुत लेद हो गई हूँ रुखो प्लीज रुखो बस रुख जाओ मैं बस चली गई मैं मी देखा मैंने अपने पिकनिक के बस मीस कर दी अभी सेवी में बस बाट करो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है अभी सेवी बच्चे पिकनिक में करेंगे मैं मज़ा करेंगे मैं यहां गर में बेख करूंगी कोई बात नहीं बेबी अगर तुम अपना रुम साफ कर दोगी तो मैं तुम्हे पार्क में ले जाओंगी तुम्हे आईस्क्रीम भी खिलाओंगी तुम वहाँ पे बहुत कहल सकती हूँ मामी मैं बहुत नारास हूँ मुझे सेफ मेरे रुम में जाकर अपनी दार के साथ करना है ठीक है बेबी जैसे तुमारे मरसी ठीना मामी मामी क्या हुआ कुछ नहीं बेबी आप ठीक तो हो ना उफ कुछ नहीं बेबी थोड़ा लग गया मैं तुम्हे कुछ स्नेक्स के लिए बुलाना आई थी इसके वज़े से मैंने शुरुती को नारास किया मेरे पिकनिक के बस भी चुट गई मेरे मामी को फिर में छोट लगी मामी मेरे वज़े से आपको छोट लगी मुझे एक ताइडी ग्रेब बना है चीजों को वापस वही पर रखना है जहां से निकला है अगर तुम ये याद से करोगी तो तुम्हारा रूम हमेशा साफ और ताइडी रहेगा चलो मिलके तुम्हारा रूम ताइडी और खूब सुरत बना देते है करेंगा, कि हौब तुम्हारा रूम तुम्हारा कोशले करोगा रूम से करेंगा ममी मेरा रूम कितना साफ और ठाइडी लग रहा है और मेरे सारी किलोने भी खुश नजर आ रहा है ममी क्या अब मेरे फ्रेंग के लिए एक दाख खरीद के दूगे मैंने उसकी दाख खराब कर दी थी ना जरूर क्यों नहीं थी ना शुरती मैं उसकी दिन के लिए तुमसे माफी मंगती है मैंने तुम्हारे साथ बहुत बोरा किया मैंने तुम्हारे लिए वैसे ही नई दार खरीदी है आँ, ठैकि अधीना क्यों न जाकर मेरे कवर में कहते है वाओ, क्या ये तुम्हारा रूम है यह तो बहुत साफ, ताइडी और खुप्शूरत लग रहा है अब ही मैं आपने सारी ठोइस करने के लिए तुम्हें दूंगी